हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का Lesson-8 पढ़ने जा रहे हैं। इस लेसन के अंदर में हम बात करेंगे स्वदेशी आन्दोलन के बारे में। टॉपिक इंपॉर्टेंट है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं टाइमलाइन के बारे में बताऊं आपको, तो इस आंदोलन की शुरुआत जो देखने के लिए मिलती है वो अठारह सौ सत्तावन से ही देखने के लिए हमें मिलता है। अठारह सौ सत्तावन को हम प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के तौर पे देखते हैं, जहां पे अंग्रेजों के खिलाफ पहली बार आज़ादी की मुहिम छेड़ी गई थी और लड़ाई की गई थी अंग्रेजों के खिलाफ। ठीक है, अब इस युद्ध के बाद क्या हुआ, लोगों के मन में आज़ादी के प्रति एक भावना आ गई कि हमें अपने देश को आज़ाद करना है। अंग्रेजों के प्रति दुष्भावना कि अंग्रेज हमारे साथ गलत कर रहे हैं, हम उनको यहाँ से हटाना है, भगाना है, इस तरह की मतलब भावना आ गई, राष्ट्रवाद की भावना लोगों के मन में आ गई। अब लोगों ने इसके लिए क्या किया, अलग-अलग गुट बनते चले गए, ठीक है, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन बनती चली गई। इसी के बाद कांग्रेस संगठन का भी उदय देखने के लिए मिलता है, जो अंग्रेजी सरकार के द्वारा किया गया था। ठीक है, उनका एक मकसद था कि कांग्रेस को अगर हम उदय करेंगे तो जो भी इस तरह के आंदोलन होते हैं, जो भी इस तरह की भविष्य में घटना हो सकती है, उसको हम दबा सकते हैं, उसके बारे में हमें पहले से ही जानकारी मिल सकती है। इसके कारण से कांग्रेस की स्थापना की गई अंग्रेज सरकार के द्वारा। अब हम बात करते हैं स्वदेशी आन्दोलन की पृष्ठभूमि क्या रही। तो अठारह सौ सत्तावन के बाद तो लोगों के मन में भावना आ गई कि हमें अपने देश को आज़ाद करनी है, ठीक है, पर आज़ाद करने की क्या नीयत कैसे बनी, क्या होगा, स्वदेशी आन्दोलन का नींव कैसे रखा गया। तो उन्नीस सौ तीन में क्या होता है कि बंगाल के अंदर में बंगाल विभाजन का प्रस्ताव लॉर्ड कर्जन के द्वारा पेश किया जाता है। ठीक है, कि ये प्रस्ताव है बंगाल को विभाजित कर दो। बंगाल को विभाजित करने का मतलब क्या है कि पूरे बंगाल को दो पार्टों में बांट दो। ठीक है, एक पार्ट हो गया पूर्वी बंगाल और दूसरा हो गया पश्चिमी बंगाल। ठीक है, पश्चिमी बंगाल आज हमारे भारत का अभिन्न अंग है, जिसे हम पश्चिम बंगाल के नाम से जानते हैं। पूर्वी बंगाल आज एक स्वतंत्र देश है, जिसे हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। और ये उन्नीस सौ पाँच में हुआ विभाजन इसका, ठीक है, किसके द्वारा, तो लॉर्ड कर्जन की नीति के द्वारा, लॉर्ड कर्जन के द्वारा इसका विभाजन उन्नीस सौ पाँच में किया गया। इसका प्रस्ताव उन्नीस सौ तीन में लॉर्ड कर्जन के द्वारा पेश किया गया था। अब देखो, अठारह सौ सत्तावन से पहले, जो अठारह सौ सत्तावन का पूरा टाइम पीरियड है, उससे पहले का जितना भी अंग्रेजी शासन रहा, उस समय तक ईस्ट इंडिया कंपनी ई आई सी के द्वारा पूरे इंडिया को रेगुलेट किया जाता था, चलाया जाता था, संभाला जाता था। पर जैसे ही अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है तो उसके बाद ये ईस्ट इंडिया कंपनी की सबसे बड़ी फेलियर माना गया और यहाँ से सारा बागडोर है किसके हाथों में चला गया, तो क्वीन के हाथों में चला जाता है, क्वीन अपने हाथों में ले लेती है और उसके बाद गवर्नर जनरल की अलग अलग जगह नियुक्ति की जाती है। तो उस समय तत्कालिक जो गवर्नर, गवर्नर जनरल थे बंगाल के, वो थे लॉर्ड कर्जन, और लॉर्ड कर्जन के द्वारा ही उन्नीस सौ तीन में ये बंगाल विभाजन की नीति लाई गई। ठीक है, और बंगाल विभाजन की नीति उन्नीस सौ तीन में आई, उसी के बाद स्वदेशी आन्दोलन का ये मूवमेंट स्टार्ट होता है और पूरा ये मूवमेंट पूरे बंगाल और पूरे भारत में इसका इंपैक्ट देखने के लिए मिलता है। ये आंदोलन उतना सफल नहीं रहा, बट लोगों के मन में एक इंपैक्ट छोड़ता है कि हम देश की आज़ादी के लिए क्या कर सकते हैं और हमें क्या करना चाहिए, ये एक इंपैक्ट बनता है लोगों के मन में और इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ठीक है, तो पूरा इसको हम समझेंगे डिटेल में। बेसिक चीज़ें मैंने आपको पृष्ठभूमि बताया कि किस तरह से चीज़ें रही हैं। ठीक है, चलिए हम अपने टॉपिक पे चलते हैं और सही से समझते हैं स्वदेशी आन्दोलन को। अब देखो, हम जब बात कर रहे हैं स्वदेशी आन्दोलन के बारे में ठीक है, तो ऐसा नहीं था कि स्वदेशी आन्दोलन एकदम अचानक से आया और खत्म हो गया, शुरू हो गया, एकदम ऐसा नहीं था कि 1903 में बंगाल विभाजन के साथ ही शुरू हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। यहाँ पे सबसे बड़ा परिवर्तन क्या रहता है कि 1903 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल विभाजन की प्रस्ताव रखा जाता है और उस समय कांग्रेस का स्थापना हो चुका था, कांग्रेस को स्थापना हुए 20-25 साल हो चुके थे। ठीक है, और कांग्रेस की जो विचारधारा, आरंभिक विचारधारा थी वो नरम दल की विचारधारा थी। ठीक है, नरम दल की विचारधारा थी। नरम दल में क्या था कि भैया लड़ाई झगड़े नहीं करना, आराम से शांति से वार्ता करके जितना लंबा समय लेना है, दो चार सौ पाँच सौ साल लेना है ले लो, पाँच सौ साल बाद आज़ाद कर देना, कोई दिक्कत नहीं है हमें। ठीक है, तो ये नरम दल की विचारधारा थी। पर वहीं पर 1903 में परिवर्तन होता है कांग्रेस की विचारधाराओं के अंदर में। परिवर्तन का कारण क्या माना जाता है, तो नए विचारधारा के नए लोग कांग्रेस के अंदर में जुड़ते हैं और इसका नेतृत्व जो है गरम दल के हाथ में आ जाता है। ठीक है, अब गरम दल कौन से थे? गरम दल जो हिंसक थे, ठीक है, वो जो मानते थे कि यार ऐसे शांति से बात करके नहीं मिलेगा, बात करने के चक्कर में रहोगे पाँच छः सौ साल तक गुलामी रहोगे आप। ठीक है, क्या करना पड़ेगा, हमें इसके खिलाफ आना पड़ेगा, उतरना पड़ेगा मैदान में, तब जाकर हमें आज़ादी मिलेगी, ये मानना था। गरम दल का नेतृत्व कौन कौन कर रहा था? ठीक है, तो गरम दल का नेतृत्व देखोगे तो लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, लाल बाल और पाल। ठीक है, लाल लाल का अगर हम बात करें कि लाल कौन है भाई, तो लाल के अंदर में आ जाता है, मतलब नॉर्मली यहाँ पे तीन नेता आते हैं, बाल गंगाधर तिलक, बिपिन चंद्र पाल और लाला लाजपत राय। ठीक है, तो लाला लाजपत राय हो गया लाल, बाल हो गया बाल गंगाधर तिलक और पाल बिपिन चंद्र पाल। ये तीनों नेता इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे थे गरम दल के। ठीक है, और ये हिंसक प्रवृत्ति वाले थे कि हाँ भाई ऐसे मिलेगा थोड़ी ना आज़ादी, आप बैठकर आप घर में बैठे हो बातचीत कर रहे हो, इस तरह से आज़ादी नहीं मिलेगा, इनका ये मानना था। ठीक है, समझ में आता है। ये मतलब बेसिक चीज़ें रही जहाँ से विचारधारा में परिवर्तन हुआ, विचारधारा में परिवर्तन हुआ तो फिर वो हिंसक रूप बनता गया, उसके हिसाब से आंदोलन का स्वरूप में परिवर्तन आया। और 1903 में जैसे ही बंगाल का विभाजन हुआ, वहाँ से स्वदेशी आन्दोलन ने जोर पकड़ा। ठीक है, वहाँ से ये विचारधारा बहुत ज़्यादा उग्र हुई क्योंकि कांग्रेस के अंदर में छोटे छोटे गुट बनते चले गए थे। ठीक है, और कांग्रेस की स्थापना का मोटिव क्या था, तो उसका रीज़न ये रहा कि अंग्रेजों ने स्थापना इसलिए करी कि सोचा कि जो भी इस तरह के मूवमेंट्स होते हैं उसका हमें पहले से ही जानकारी मिल सके, क्योंकि कांग्रेस अंग्रेजों के द्वारा ही बनाया गया, वो कांग्रेस के अंदर में अंग्रेजों के ही लोग थे जो कांग्रेस को सम, अंग्रेजों को समर्थन करते थे। तो सोचते थे कि पहले ही अगर हमें पहले ही पता चल जाए कि क्या होने वाला है, कौन सा मूवमेंट होने वाला है, तो हम क्या करेंगे, उसको रोक सकेंगे, उसको नाकाम कर सकेंगे। इसके कारण से कांग्रेस की स्थापना की गई। पर यहाँ पे जैसे ही विचारधारा में परिवर्तन हुआ, उसके बाद जैसे ही बंगाल विभाजन की शुरुआत हुई, ये चीज़ें बदलती चली गई और स्वदेशी आन्दोलन आरंभ होता है। ठीक है, आपने बेसिक चीज़ें समझ लिया आपने कि क्या था, स्वदेशी आन्दोलन की पृष्ठभूमि क्या रही। अब हम बात करते हैं स्वदेशी आन्दोलन का होने के कारण, क्या कारण बना और किस तरह से स्वदेशी आन्दोलन चला। एक एक चीज़ के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और इस बार मैंने थोड़ा सा जो पढ़ाने का तरीका है उसमें थोड़ा सा परिवर्तन किया है। मैंने आपको पॉइंट्स में पहले से ही मैंने पॉइंट्स लिख रखे हैं जिससे आपको आगे नोट्स बनाने में भी ईजी हो और आप अच्छे से समझ सकें। ठीक है, दो चीज़ें यहाँ पे मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहला तो ये question of the video, Congress की स्थापना कब हुई, ठीक है, आपको सन जो उसका ईयर है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि किस ईयर में कांग्रेस की स्थापना हुई। दूसरा ये कि अगर आपको वीडियो यूजफुल लग रही है, ठीक है, आपके लिए लगता है कि हेल्पफुल है, आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, दस परसेंट भी हेल्प हो रहा है, मतलब दस परसेंट तो बहुत, मतलब नाइन्टी परसेंट भी अगर हेल्प हो रहा है आपको इस वीडियो के थ्रू समझ में आ रहा है, तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करो, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं जिससे हमें मोटिवेशन हो आपके इस स्टेप से। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। अब यहाँ पे मैं बात करता हूँ कि स्वदेशी आंदोलन का कारण क्या रहा। तो सबसे बड़ा कारण देखा जाता है बंगाल विभाजन। उन्नीस सौ तीन में लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल विभाजन का प्रस्ताव पास किया गया, लाया गया और उन्नीस सौ पाँच में बंगाल का विभाजन कर दिया जाता है और ये सबसे बड़ा कारण माना जाता है। लॉर्ड कर्जन की जो नीति थी वो कारण बनता है स्वदेशी आंदोलन का। लॉर्ड कर्जन की नीति क्या थी? तो लॉर्ड कर्जन की नीति थी फूट डालो शासन करो की नीति, आपस में लड़वा दो और शासन करते रहो जितने मर्जी टाइम तक कर सको। धर्म के आधार पर विभाजन वाली जो नीति थी ये एक कारण बनता है स्वदेशी आंदोलन का। धर्म के आधार पर विभाजन किस तरह से कि हिंदू मुस्लिम में लड़वा दो, हिंदू मुस्लिम करवा दो। जो बंगाल का विभाजन भी हुआ ना, उसमें आधार ये बनाया गया कि बंगाल का जो मुस्लिम बहुल इलाका है वो बांग्लादेश के तौर पर, पूर्वी बंगाल के तौर पर अलग कर दो, और जो हिंदू बहुल इलाका है पश्चिमी बंगाल के तौर पर अलग कर दो। तो पश्चिम बंगाल वाला हिस्सा आज भी हमारे भारत का अंग है और पूर्वी बंगाल वाला जो मुस्लिम बहुल इलाका था वो बांग्लादेश के तौर पर आज के समय में जाना जाता है। अट्ठा उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमें आज़ादी मिली तो वो पूर्वी पाकिस्तान के तौर पर जाना जाता था, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा यहाँ पे ये रहा उनका लॉर्ड कर्जन की नीति में बौद्धिक वर्ग और किसानों का विभाजन कर दो, ठीक है। बौद्धिक वर्ग कौन थे? जो पढ़े लिखे शिक्षित वर्ग थे, जो पूरे इस तरह के आंदोलन, जो भी इस तरह के मूवमेंट चल रहे थे उसको लीड कर रहे थे, आगे से चल रहे थे। तो उन्होंने सोचा कि बौद्धिक वर्ग क्या करता है कि ये तो पढ़ा लिखा है, ये ज़्यादा समझदार है, हमारी नीतियों को समझ रहा है, और ये क्या करता है किसानों तक पहुंच जाता है, किसान फिर हमारे टैक्स नहीं देते, अलग अलग तरह की प्रॉब्लम्स और क्रिएट कर देते हैं। तो कहा इन दोनों को ही अलग कर दो, ठीक है। तो उन्होंने पूरा मैप तैयार किया, ठीक है, कि किस साइड में बौद्धिक वर्ग है, किस साइड में क्या है, तो उसका पूरा अलग उस हिसाब से उसको बंटवारा किया गया, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा यहाँ पे देखा जाता है लॉर्ड कर्जन की नीति में कलकत्ता के महत्व को कम करना चाहते थे। कलकत्ता, कोलकाता, उस समय कलकत्ता बोला जाता था, कोलकाता आज के समय है। तो कलकत्ता के जो महत्व था, उसकी इंपॉर्टेंस थी, उसको कम करना चाहते थे। रीजन क्या था कलकत्ता के महत्व का कि जो भी केंद्र बिंदु होते थे आंदोलन के वो कलकत्ता को ही माना जाता था, कलकत्ता से ही सारे बिलोंग करते थे ऑलमोस्ट, ठीक है, और वो केंद्र बिंदु के तौर पर कलकत्ता प्रभावित हो रहा था, उसके कारण से कलकत्ता के महत्व को कम करने के लिए इन्होंने ये विभाजन की नीति बनाई। उसके बाद ना यहाँ पे इनके लॉर्ड कर्जन की नीति में तीन नीतियां और इंपॉर्टेंट आती हैं, कलकत्ता कॉरपोरेशन एक्ट, ठीक है, भारतीय विश्वविद्यालय संबंधित कानून और प्रेस एक्ट। भारतीय विश्वविद्यालय संबंधित कानून में क्या किया गया कि जो भी यूनिवर्सिटीज होती थी, जो भी विश्वविद्यालय होते थे, सरकारी कॉलेज स्कूल्स होते थे, उन सभी का सरकारीकरण कर दिया गया, गवर्नमेंट के हाथ में डायरेक्ट चली गई शिक्षा व्यवस्था। अब गवर्नमेंट अपने तरीके से उसको रेगुलेट कर सकती थी। अब देखो पता क्या होता है कि किसी की अगर कमर तोड़नी है, आगे आने वाली पूर्वज को अगर गुलाम बनाना है, तो सबसे बड़ा नीति क्या है कि आप उनकी शिक्षा व्यवस्था में घुस जाओ। जैसे ही घुसोगे ना शिक्षा व्यवस्था में घुसने के बाद, आज नहीं गुलाम बनेगा, कल नहीं गुलाम बनेगा, सौ साल बाद भी गुलाम नहीं बनेगा, पर आने बाद आने वाली जो पीढ़ियां होंगी ना 500 साल बाद की, वो आपका नाम ही जपेगा, गुलाम बन के रहेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे नीति बनाई गई लॉर्ड कर्जन के द्वारा, और उसके कारण से क्या किया गया, भारतीय विश्वविद्यालय के संबंधित कानूनों में परिवर्तित किया गया, शिक्षा व्यवस्था में पूरा परिवर्तन लाया गया। और इसका इम्पैक्ट आज भी दिखता है कि हम इंग्लिश को इतना ज़्यादा महत्व दे रहे होते हैं कि इंग्लिश हमें पढ़ना बहुत ज़रूरी है। चीन में भी लोग रहते हैं, पर चीन के अंदर में चीन पर चीनी भाषा जानना बहुत ज़रूरी है, इंग्लिश जानना उतना ज़रूरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो अपनी लैंग्वेज को इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो आज के समय में हम भारत में कहीं जा रहे हैं ना, तो ये नहीं पूछता आपको हिंदी आती कि नहीं आती, वो ये पूछता आपको इंग्लिश आती है कि नहीं आती। तो ये गुलामी वाली सिंबल है जो अभी तक हमारे खून में है और आगे चलता रहेगा और धीरे धीरे बढ़ता ही रहेगा, क्योंकि उन्होंने शिक्षा व्यवस्था को ही नष्ट किया, ठीक है। आज हम जो हमारे भारत के आरंभिक, मतलब थोड़ा सा मैं टॉपिक से हटकर, किसी को बुरा लगे तो सॉरी उसके लिए, आप स्टार्टिंग में ही, जैसे ही हमारा भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ था, जो भी हमारे एजुकेशन मिनिस्टर बने उन्होंने ज़्यादा हिस्ट्री के अंदर में परिवर्तन करने की कोशिश नहीं करी। अंग्रेजों के द्वारा जो हिस्ट्री लिखी गई थी, अंग्रेजों ने जो हिस्ट्री हमें बताई, ठीक है, आप इतिहास लेखन जो अपनी पढ़ोगे, बुक पढ़ोगे, जो MHI-03 है आपकी सेकंड ईयर की MA History की, तो उसमें आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा बाइस्ड हिस्ट्री लिखी गई, अंग्रेजों के द्वारा लिखी गई। हमने अपनी हिस्ट्री लिखने की कोशिश ही नहीं करी, जिसके कारण से हमारा ना जो इतिहास है वो भी खत्म हो चुका है, ठीक है। हमारी शिक्षा व्यवस्था की नब्स ही खत्म हो चुकी है। जब नब्स ही खत्म है, लोकल अगर सीमेंट डालोगे घर की नींव में, तो आप सोचोगे घर का जो पिलर है, पूरा घर मकान मजबूत कैसे बनेगा, और उसी के कारण है आज हमारे देश में अलग अलग तरह के लोग निकलते हैं, ठीक है। वापस से टॉपिक पे आते हैं। तो लॉर्ड कर्जन की नीति में तीन एक्ट पास किए गए। कोलकाता कॉरपोरेशन एक्ट, जिससे पूरा व्यवस्था, बिजनेस व्यवस्था, जो व्यापार व्यवस्था, तो उसको मैनेजमेंट किया गया, कोलकाता को पूरा मैनेज किया गया। विश्वविद्यालय कानून, जिसके अंदर में सरकारीकरण कर दिया गया। प्रेस एक्ट, जिससे प्रेस की जो स्वतंत्रता होती थी उस पर पाबंदी लगा दी गई। कुछ भी पब्लिश करना है तो सबसे पहले लॉर्ड कर्जन की नीति, वो परमिशन लेना पड़ता था, गवर्नमेंट की परमिशन होती थी, तब वही पब्लिश हो सकता था। तो इस तरह से परिवर्तन यहाँ पर आता है। आगे मैं बात करूँ तो जो स्वदेशी आंदोलन का आरंभ हुआ उसमें सबसे बड़ा एक रोल देखा जाता है पश्चिमीकरण के विरुद्ध प्रतिक्रिया। जो पश्चिमीकरण का प्रभाव देखा जा रहा था, लोग अपनी सांस्कृतिक चीजों को छोड़कर पश्चिमीकरण की चीजों को अपना रहे थे। आज के समय में, ठीक है, मैं धोती कुर्ता नहीं पहनना जानता, आप जानते हो क्या? मुझे नहीं लगता कि आप में से अगर सौ बच्चे भी अगर वीडियो देख रहे हैं, सौ व्यूज़ भी हैं, सौ बच्चों ने देख, सौ स्टूडेंट्स ने एमए के इस वीडियो को देखा, सौ में से एक को भी शायद धोती पहनना आता होगा, नहीं आता, क्योंकि हम अपनी जो संस्कृति थी उसको भूल चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पश्चिमीकरण जो इम्पैक्ट, जितना ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा था लोगों के मन में, उसके कारण से भी यहाँ पर ये पश्चिमीकरण के विरुद्ध में यह आंदोलन शुरू किया गया। भारतीय संस्कृति के प्रभाव बहुत ज़्यादा कम होता जा रहा था, भारतीय संस्कृति खत्म होती जा रही थी, उसके कारण से यह आंदोलन स्टार्ट किया गया, ठीक है। उदारवादियों की उपलब्धियों से असंतोष, जो उदारवादी लोग थे उनकी विचारधारा अलग तरह की थी, तो उसके कारण से भी यहाँ पर उनमें असंतोष की भावना जगी और यह आंदोलन का स्टार्ट होता है। उपनिवेशिक जो न्याय पद्धति थी और समानता का जो उनका बोला जाता था कि हम समानता की बात करते हैं, न्यायिक पद्धति हमारी बहुत अच्छी है, ठीक है, उसके अंदर में असंतोष की भावना थी। अगर कोई अंग्रेज दोषी पाया जाता था तो उसको सजा नहीं मिलती थी उस हिसाब से जिस तरह से भारतीयों को सजा दी जाती थी। तो न्यायिक पद्धति और समानता में से असंतोष की भावना लोगों के अंदर में रही, जिसके कारण से यहाँ पे स्वदेशी आन्दोलन का स्टार्ट होता है। आगे मैं बात करूं तो लोगों के अंदर में ये विचारधारा आया कि हमें साम्राज्यवाद को ही खत्म करना पड़ेगा। जो साम्राज्यवाद की विचारधारा है उसको खत्म करने की जरूरत पड़ेगी और साम्राज्यवाद की विचारधारा के खिलाफ ये लड़ाई शुरू हुई, जिसको स्वदेशी आन्दोलन के तौर पे जाना गया। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट रोल रहा जिससे भारत की जो गरीब जनता थी वो भी इस आंदोलन के अंदर में पार्टिसिपेट करने लगी। क्या था तो भारत की बिगड़ती हुई अर्थव्यवस्था, ठीक है, अर्थव्यवस्था गिर रही थी उनकी, ठीक है, भीषण अकाल पड़ रहा था भारत के अंदर में, बेरोजगारी बढ़ रही थी, भुखमरी बढ़ रही थी, ठीक है, प्लेग जैसी महामारियां बड़ी समस्या के तौर पर भारत के अंदर में उभर कर आ रही थी और इनके कारण से भी जो गरीब जनता थी वो अंग्रेजी सरकार के खिलाफ उतरी उतर आई मैदान में और ये स्वदेशी आन्दोलन को स्वदेशी आन्दोलन के अंदर में शामिल हुई, ठीक है। यहाँ पे और कारण क्या आते हैं, लोकमत, जो भी लोगों की विचारधारा थी, दंगे हो रहे थे, उसको अंग्रेजी सरकार ने दबाने की कोशिश करी, उसका समर्थन करने का कोशिश नहीं किया, उसको समझने की कोशिश नहीं किया कि क्या कारण है, उसको सॉल्व करने की कोशिश नहीं किया, उसको दबाने की कोशिश करी, जिसके कारण से ये जो विचारधारा है और ज़्यादा अग्र उग्र हुई और यह लड़ाई झगड़े, ये मतलब स्वदेशी आन्दोलन स्टार्ट हुआ। दादा भाई नौरोजी की जो विचारधारा थी उसका भी आधार रहा स्वदेशी आन्दोलन के अंदर में। अब देखो, पूरा मैंने ये रीजन समझाया आपको कि स्वदेशी आन्दोलन का कारण क्या है। अब इसका नाम का मतलब समझो कि स्वदेशी आन्दोलन होता क्या है। स्वदेशी का मतलब होता है स्व, मतलब होता है स्वयं, अपना, देसी मतलब अपने देश का। जब हम अपने देश की बात करते हैं तो उसे स्वदेशी कहते हैं। तो यहाँ पे इस आंदोलन का मेन मोटिव क्या रखा गया कि हम विदेशी चीज़ों का विरोध करेंगे, विदेशी चीज़ों का बहिष्कार करेंगे और अपने देश की चीज़ों को प्रमोट करेंगे, अपने देश की चीज़ों को खरीदने के लिए बोलेंगे, चीज़ें करने के लिए बोलेंगे, ठीक है। तो इसके कारण से इस आंदोलन का नाम स्वदेशी आन्दोलन रखा गया, ठीक है। ये मेन मोटिव रहा। और दादा भाई नौरोजी की जो विचारधारा थी उसके अंदर में भी यही कहा गया कि हमें विदेशी चीज़ों का विरोध करने की जरूरत है और स्वदेशी चीज़ों को प्रमोट करने की जरूरत है, ठीक है, जिसके कारण से ये पूरा जो विचारधारा, जो पूरा आंदोलन रहा वो स्वदेशी आन्दोलन के नाम से जाना गया, ठीक है। और इसका जो मेन कारण देखा जाता है वो बंगाल विभाजन के कारण से माना जाता है। 1903 में लॉर्ड कर्जन की नीति के थ्रू जो बंगाल का विभाजन हुआ, इसका प्रमुख कारण के तौर पर देखा गया। यह आपने समझा कि बंगाल इसका स्वदेशी आन्दोलन का कारण क्या रहा। अब इसके परिणाम क्या निकले, तो परिणाम के तौर पर क्या निकलता है, अगर मैं परिणाम की बात करूं कि परिणाम क्या थे इस स्वदेशी आन्दोलन के, तो यहाँ पे नॉर्मली परिणाम के तौर पे निकलता है कि हिंसक घटनाएं होने शुरू हो गई भारत के अंदर में, ठीक है। पूरा तबका, भारत का जो गरीब तबका था वो भी इस आंदोलन में शामिल हुआ, ठीक है। इसके इसके बाद क्या हुआ, शिक्षित संस्थाएं, भारतीयों ने क्या किया, शिक्षित संस्थाएं बनाना शुरू किया, ठीक है। अलग अलग खुद ही अपना शिक्षा व्यवस्था स्टार्ट किया, अलग अलग नए नए संस्था बनना शुरू हुआ, कांग्रेस की तर्ज पर अलग अलग तरह की संस्था बनना शुरू हुआ, बनाया जाने लगा, जो इस तरह की लड़ाइयां लड़ सके आगे चलकर।
इसकी शुरुआत हो जाती है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, राजनीतिक रूप से भी इसके अंदर में एंगल आता है, जो अलग अलग तरह के लोग थे वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, जो धर्मगुरु थे वो पार्टिसिपेट करने लगे, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन की लहर एक तरह से दौड़ती है, तो ये परिणाम के तौर पर देखा गया इसका। यहाँ पे कहा जाता है कि जो ये स्वदेशी आंदोलन था वो सफल नहीं रहा, तो असफलता का कारण क्या रहा, ठीक है। तो पूरे जो पूरे भारतीय वर्ग था वो शामिल नहीं हुआ, जो मुस्लिम समुदाय था वो इस आंदोलन में शामिल ही नहीं हुआ, ठीक है, पूरी तरह से उस आंदोलन में रहा ही नहीं, ठीक है। ये आंदोलन था कई जगह पे ना एक झंडे तले ही लड़ा जा रहा था, जहाँ पे किसी धार्मिक चिन्ह का आधार था, ठीक है, इसके कारण से भी इसका रीजन माना गया। दूसरा रीजन ये माना गया कि इस आंदोलन के अंदर में सबके अपने अपने मोटिव थे, तो वो मोटिव के कारण से, एक मकसद ना होने के कारण से भी इस आंदोलन का सफल नहीं हो पाया, ठीक है। इस आंदोलन का सफल ना होने के पीछे एक रीजन माना गया कि जो भारतीय लोग थे वो कई सारे गुटों में बदल बटे हुए थे, गुट बनते चले गए, छोटे छोटे गुट्स बनते चले गए थे, उसके कारण से भी आंदोलन सफल नहीं रहा, ठीक है। इस आंदोलन की अगर इंपैक्ट की बात करोगे, परिणाम की बात करोगे, तो एक सबसे बड़ा परिणाम जिसके बारे में बात करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, मुजफ्फरपुर कांड आता है, ठीक है। मुजफ्फरपुर कांड के बारे में हम बात करें, मुजफ्फरपुर कांड है क्या, ठीक है। तो जैसे ये बंगाल के अंदर में मुजफ्फरपुर कांड के अंदर में क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे मुजफ्फरपुर कांड में क्या होता है कि बंगाल में जैसे ही बंगाल का विभाजन हुआ तो उसके बाद हिंसक घटनाएं बंगाल के अंदर में शुरू हो गई, भाई लड़ाई झगड़े की, कौन इस साइड जाएगा कौन इस साइड जाएगा, इस तरह से हिंसक घटनाएं शुरू हुई बंगाल के अंदर में। तो यहाँ पे इसको दबाने के लिए पुलिस के द्वारा इस पर चार एक्शन लिया गया, ठीक है, लाठी चार्ज किए गए, कई सारे लोग मर गए, ठीक है। तो जब ये कोर्ट में केस पहुंचा तो जो जज था उसने न्यायिक पद्धति के आधार पर, समानता के आधार पर फैसला नहीं सुनाया, अंग्रेजी आधार पर उन्होंने फैसला सुना दिया कि भाई लोगों की गलती थी, ठीक है। जिसके कारण से क्या हुआ, यहाँ पे लोगों के मन में असंतोष की भावना जगी कि भैया ये तो गलत कर रहे हो आप, मेरे साथ एक गलत है। फिर वहां पे एक पूरा प्लानिंग की गई कि जिस जज ने ये फैसला सुनाया ना उस जज को ही हम मार देंगे, ठीक है। और उस वो जज क्या था, उसका तबादला कुछ समय बाद क्या हुआ, मुजफ्फरपुर में हो गया, ठीक है। और उस जज को मारने की पूरी प्लानिंग, जो पूरी योजना जिस तरह से बनी, उसको मुजफ्फरपुर कांड के नाम से जाना गया। इसमें क्या होता है, प्रफुल्ल चाकी, प्रफुल्ल चाकी करके एक व्यक्ति को अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। और वो सबसे पहले स्वतंत्रता संग्राम में, ठीक है, जान देने वाले व्यक्तियों में से एक है, कम उम्र के माना जाता है प्रफुल्ल चाकी। प्रफुल्ल चाकी को यहाँ पे अपॉइंट किया गया, प्रफुल्ल चाकू के चाकी के द्वारा बोला गया। खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी दो व्यक्ति थे, ठीक है, इन दोनों को अपॉइंट किया गया। और इन्होंने क्या किया कि बम वम लेकर आते हैं, पूरा अपना हथियार वथियार लेकर आते हैं और जाते हैं मुजफ्फरनगर, ठीक है, वहाँ पे पूरा देखभाल करते हैं कि किस तरह से वो आ रहा है जा रहा है, ठीक है, जो जज है और उसको मारने की कोशिश करते हैं, पर वो जो असफल हो जाते हैं मारने में, ठीक है। और वहाँ से एक को फांसी दी जाती है, प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस में से एक को फांसी दी जाती है और एक अपने आप को मार लेता है, गोली मार लेता है, और ये मुजफ्फरपुर कांड के तौर पर जाना गया। और ये स्वदेशी आंदोलन का एक मेन इंपैक्ट यहाँ पे रहता है, ठीक है। और प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस की जो इस तरह से चीज़ें रही, देश को बलिदान रहा, उसके बाद भी लोगों के अंदर मन में इसके प्रति भावना जगी, ठीक है, और उन्होंने बढ़ चढ़कर भारत की आज़ादी के लिए पार्टिसिपेट करना स्टार्ट किया, ठीक है। तो ये पूरा वीडियो रहता है दोस्तों। आपको क्वेश्चन इसमें जो नॉर्मली बनता है स्वदेशी आन्दोलन के कारण क्या रहे, ठीक है, किस तरह से हिंसक घटनाएं हुई उसके बारे में आता है क्वेश्चन, ठीक है। स्वदेशी आन्दोलन का स्वरूप क्या रहा, बंगाल विभाजन क्यों हुआ, तो ये पूरा कारण मैंने आपको बता दिया कि क्या रीज़न था, कैसे था, एक एक पॉइंट्स में। पहले आपको दिक्कत होती थी कि पॉइंट्स लिखे नहीं होते थे, इस बार पॉइंट्स में भी लिखे हुए हैं, आप इजीली आपको उसको कवर भी कर सकते हो। मैंने समझाया भी है आपको, समझ में भी आया होगा। अगर कहीं पे कोई डाउट रहता है तो आपको ज़्यादा घबराने की जरूरत है नहीं। डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक हैं, ठीक है, आप वहाँ से डायरेक्टली Join कर सकते हो और मुझसे पूछ सकते हो। और एक बेनिफिट चीज़ ये है दोस्तों, यूट्यूब पे MA History पढ़ाने के लिए बहुत सारे यूट्यूबर हैं, टीचर्स हैं, ठीक है। मैं ये अपने आप को यूट्यूबर नहीं बोलता क्योंकि यूट्यूबर क्या करता है, सिर्फ एंटरटेन करता है। मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, ठीक है, तो मैं एज आपका दोस्त हूँ, ठीक है, क्लासमेट्स हूँ, जो हम ग्रुप स्टडी कर रहे हैं एक तरह से ये मान के चलो, क्योंकि मैं एक फुली एजुकेटेड नहीं हूँ, ठीक है, मेरी क्वालिफिकेशन उतनी नहीं कि मैं आपको MA History पढ़ा सकूँ। मैं खुद भी एक MA History का स्टूडेंट रहा हूँ, तो वो चीज़ें नॉलेज हैं, बस थोड़ी सी पढ़ाने का दिल है तो वो आपको साथ एक ग्रुप स्टडी के तौर पर हम इसको करते हैं, फ्री में करा रहे हैं, कुछ पैसे नहीं ले रहे आपसे, कोई चार्जेस नहीं ले रहे, ठीक है। तो उस फ्री की वैल्यू को समझो दोस्तों जो आपको कराया जा रहा है, ठीक है। मैंने अपने टाइम पे पैसे स्पेंड किए हैं और बहुत महंगी क्लासेस होती हैं अगर आप कहीं ऑफलाइन में जाके क्लास लेना चाहोगे तो, ठीक है। नॉर्मली पंद्रह बीस बीस हज़ार की क्लासेस पड़ती है, घंटे के हिसाब से मैं पे करनी पड़ती है कई बार, ठीक है। एक एक क्लास के दो दो तीन तीन हज़ार रुपये पे करना पड़ता है और आपको फ्री में क्लास मिल रहा है तो आप उसका वैल्यू को समझो, ठीक है। आप उसको सपोर्ट करो, हमें भी सपोर्ट करो, हम भी आगे बढ़ सके आपके साथ साथ, ठीक है। हमें भी मोटिवेशन हो कि हम आगे कर रहे हैं, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए टाइम दे रहे हैं, तो आपके थ्रू हमें मोटिवेशन मिला और हम आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो वो भी चीज़ें करो यार, अब मज़ा आता है करने में, ठीक है। तो ये सारा वीडियो रहा आपका, I hope so आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं पे कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं बेझिझक। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मैं हमेशा आपके लिए रहूँगा, आपका डायरेक्टली मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और एक सजेशन ये भी रहेगा कि ये पूरा वीडियो देखने के बाद एक बार आप अपने बुक से रफली भी स्टडी करें, ठीक है। बुक भी आपकी सॉफ्ट कॉपी आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं सॉफ्ट कॉपी का भी सहारा ले रहा हूँ, ये नहीं कि बुक से बाहर का कुछ आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो बुक के अंदर में जो चीज़ें थी उसी के आधार पर मैंने यहाँ पर आपको पढ़ाया है, ठीक है, जिससे आपका रफली पूरा बुक जो पूरा चैप्टर है वो क्लियर हो। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.